सुनील शर्मा के साथ आप देख रहे हैं लोकल वोकल न्यूज का खास प्रोग्राम Ghaziabad मांगे मोर। इस समय हम क्षेत्र, इस समय हम मौजूद हैं निवाड़ी क्षेत्र में और हमारे साथ किसान हैं। जैसा कि आपको बता दें कि फरवरी 2021-22 का एक बजट सत्र होने वाला है, बजट आने वाला है और उसमें किसानों को क्या चाहिए और किस तरह की किसानों की ज़रूरतें हैं वो जानने के लिए निवाड़ी क्षेत्र में हम किसानों के बीच आए हैं। इनसे वो भी जानेंगे कि किस तरह की मुसीबतों का सामना किसान करता है। जी, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
टीटू शर्मा सर।
जी, यहाँ पर किसानों की जो सबसे बड़ी जो ज़रूरत है वो क्या है?
खाद बीज की भी ज़रूरत पड़ती है, खाद बीज टाइम पे नहीं मिलता, गुट्ठे आते नहीं है, कहते हैं अपने फादर को लाओ, उनके काम करते करते गुट्ठे आते नहीं है।
जी,
आधार कार्ड लाओ, फर्द लाओ, ये लाओ, किसान इतनी ज़रूरत कहाँ से पूरी करे, देते नहीं है। ब्लैक से माल को बेचते हैं, ब्लैक इतने किसान लेने जाता है, फिर कहते हैं दुकान बंद हो गई, टाइम ख़त्म हो गया, फिर धक्के खाते हैं। डीजल पे इतना पैसा बढ़ा दिया है, डीजल पे इतने पैसे बढ़ा दिया, बहुत ज़्यादा। किसान अपने गन्ने को घेर के आता है, गन्ने को घेरने के बाद में एक पर्ची दे देते हैं, उस पर कोई पेमेंट कोई रेट नहीं है अभी कि क्या रेट लेगा क्या नहीं लेगा। पिछला अभी पिछला कोई पेमेंट नहीं किया है, लेके चार महीना बकाया अभी पेमेंट पड़ा है किसान का मिल में, कोई सुनवाई नहीं होती है। और टाइम पे ना खाद की ना बीज की, बिजली का बिल इतना बढ़ा चुका है, ज-, जंगल का अट्ठारह हज़ार रुपये बिल कर दिया है जंगल की बिजली का। किसान को बिजली का ही वो रहता है ना, तो टाइम पे बिजली आती है जंगल की, और जी बिजली का बिल बढ़ा दिया है। बिजली का बिल कहाँ से जमा करे जब किसान का ही पैसा नहीं मिलता।
किसान का पैसा नहीं मिलता है। जी, आप बताएं।
हाँ जी, हम तो बिन से बिचारों से बहुत परेशान है और गायों से। सारी हमारी फसल
तो आप, आप, आप गन जो आप फसलें आप बोते हैं उनका, उनका बीमा नहीं कराते हैं आप?
वो तो एक भैया ना बीमा ना होता हमारा, तो इनसे हम ज़्यादा बहुत परेशान हैं कि हुई हुआ फसल को नष्ट कर रहे हैं।
जी,
और क्या नाम जी, रात दिन पब्लिक अपने रखवाली भी कर रही है, उसके बावजूद भी कोई कामयाबी नहीं मिल रही। लिया जाए।
रखवाली के, रखवाली के बावजूद भी जो मवेशी हैं वो आपकी फसलें खा जाते हैं।
हाँ हाँ,
तो आप वित्त मंत्री जी से क्या चाहते हैं? आप
हम चाहते हैं इनका समाधान करें। वो।
ये चाहते हैं कि मवेशियों का समाधान हो। जी, जिस तरह से आप युवा हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि फसलों का जिस तरह सरकार की ओर से बीमा किया जाता है, तो क्या यहाँ के जो किसान हैं वो बीमा नहीं कराते हैं?
नहीं, हमारे यहाँ के जो किसान हैं कोई बीमा नहीं कराते और ये कराना चाहिए।
सामर्थ्य नहीं है बीमा वीमा कराने की।
ये सब की सब लायक नहीं है इसके, कोई गरीब है, किसी, किसी के बस की नहीं है, हर किसान एक सा नहीं है।
कोई करवा सकता है, कोई नहीं करवा सकता। और हमें जिससे ये ऑनलाइन वर्क हो रहे हैं, इससे बड़ी दिक्कत आ रही है। जो भी काम होता है ऑनलाइन हो रहा है। जो हमारे बाबा जी हैं, उनके अंगूठे ख़राब हो चुके हैं, उम्र हो चुकी है उनकी, तो जहाँ उनके अंगूठे नहीं आते हैं जी, घिसे पड़े, सब कुछ ख़त्म हो गया, फिर भी वे कहते हैं जाओ अपने बाबा को ले आओ, फिर बाबा का अंगूठा नहीं आता, फिर हमें खाद नहीं मिलता।
ये घिसे पड़े हैं। कहते हैं नहीं आ रहे।
इतना हमारा पानी का टाइम हो, फसल को इतना नष्ट हो जा फसल, इससे हमें फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा।
नियम ऐसे हो गए इस गवर्नमेंट के,
में इससे हम बहुत परेशान हैं। और प्लस हमारे यहाँ बंदर और बिजारों का इतना आतंक है, हमारे यहाँ कई हज़ार बंदर हैं और जी बिजार भी सौ बिजार हैं कम से कम, ये सारी हमारी फसल को नष्ट कर चुके हैं।
बस बदल दिया
और जी हम इस सरकार से, हम बंदर से और हम बहुत परेशान हैं जी।
और बंदर
अच्छा, वित्त मंत्री जी से क्या चाहते हैं आप बजट में?
सब
बजट में हम ये चाहते हैं हमें खाद पे सब्सिडी मिलनी चाहिए। हमारा पहले क्या नाम है, कट्टा पचास किलो का आता था, अब पैंतालीस का कर दिया। रेट तो आगे को हो रहे हैं कि ना कि पीछे को हो रहे हैं, रेट तो ज़्यादा हो रहे हैं, कम नहीं हो रहे। और हमें इससे बहुत नुकसान हो रहा है, वज़न घटा दिया है, पैसे ज़्यादा जा रहे हैं, कोई हमें फ़ायदा नहीं।
वज़न दिया घटा है।
इसमें हमें सब्सिडी मिलनी चाहिए, वजन एक कॉस्ट फिक्स कर देनी चाहिए और वज़न फिक्स कर देना चाहिए, वो बढ़ना नहीं चाहिए। किसान का इतने हिसाब किताब पेमेंट टाइम पे नहीं आता, सब कुछ इस सरकार में कुछ सही नहीं हो रहा।
अच्छा, इस सरकार में सब कुछ नहीं हो रहा है। आप वित्त मंत्री जी से आप क्या चाहते हैं, आप बजट के अंदर क्या चाहते हैं आप अपने लिए?
बस हम क्या चाहें, ये जो भैया ये कह रहे हैं यही चाह रहे हैं। ये नियम जो हैं गवर्नमेंट के, अब आप ये बताओ कहाँ से लाऊं ये अंगूठे नहीं आ रहे। कल बैंक में गए वापस आ गए, दूसरी किताब बनवाओ, दूसरे इसका समाधान किसान के बस की थोड़ा ही है, वही तो करना समाधान, पर नहीं है कोई सुनवाई। वित्त मंत्री हमारे कहने से क्या करेंगे, हम तो चाह के ही रह जाएंगे, किसान तो चाह के ही रह जा
ये इतने नु धान और जो
बस।
अच्छा, इनका कहना है कि वित्त मंत्री जी से ये कहना चाहते हैं कि जिस तरह से सब्सिडी वगैरह मिलनी चाहिए और जिस तरह से यदि खाद की बात करें तो वो समय से नहीं मिल पाता है। जी आप बताएं।
भैया ये जो छः हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं उसके किसानों को, इसमें आधे किसान भी ऐसे नहीं है जिन्हें पैसा मिल रहा हो। इसमें आधे पैसे इस वजह से बहुत परेशान है ना, नाम जो है, और डीजल का पैसा इतना बढ़ गया है उसे किसान वहन नहीं कर सकता। डीजल का किसानों को रियायत चाहिए कुछ ना कुछ। बिजली की दरें बहुत बढ़ा दी गई हैं, बिजली की दरें जो हैं वो बहुत बढ़ा दी गई हैं। और बंदरों ने, बंदर और बिजारों से हमारा जो जंगल है वो भ्रष्ट हो चुका। और इसलिए मैं, मैं चाहूँगा कि सरकार जो है इस पर ध्यान दे।
अच्छा, जिस तरह से आपने अभी गेहूं की फसलें बोई हुई हैं तो क्या ये एमएसपी का आपको सही रेट मिल पाएगा?
एमएसपी का रेट हमें सही मिलेगा।
सही मिलेगा, आपको उम्मीद है?
हाँ जी, हम मुझे पूरी उम्मीद है कि गवर्नमेंट हमारे हित में चलेगी।
इनका पूरा उम्मीद है, गवर्नमेंट के अंदर पूरी आशा है कि इन्हें जो एमएसपी का जो रेट है उस पर इन्हें फिक्स रेट मिल पाएगा।
हाँ जी,
जी आप बताएं।
आप वित्त मंत्री जी से बजट में क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं ये जो आवारा पशु हैं इनका समाधान होना चाहिए और इनका समाधान होना चाहिए। किसी ये हम हम तो सब इन्हीं पशुओं को भगाने के चक्कर में लगे रहते हैं। जब जब भी जब भी इनसे कोई हमारी वो नहीं होती और आते हैं फिर थोड़ी देर में फिर बढ़ जाते हैं खेतों में। बताओ जब हमारी फसल नष्ट हो जाएगी तो कहाँ से कहाँ से काम कहाँ से बिल जमा करेंगे, कहाँ से बच्चों की फीस देंगे, कहाँ से कहाँ से कहाँ से डीजल डलवाएंगे, कहाँ से कहाँ से वो देंगे।
ये काम करने कर रहे हैं,
ये जो ये जो बिल है, हाउस टैक्स है, बिल है, कहाँ से देंगे हम ये बताओ।
हाउस टैक्स है, बिल है, सब चीज़ है।
जब जब हमारी फसल ही नहीं रहेगी तो क्या करेंगे हम? हम तो हम तो इस इससे बहुत बेकार बेकार हो रहे हैं।
जी, ये बहुत बड़ी समस्या है। जी आप बताएं।
आपने अभी इनसे ताऊ जी से पूछा था, क्या नाम है, आपने बीमा, आपने खेत का बीमा कराया है या नहीं करवाया?
फसलों का बीमा,
प्रधानमंत्री, हाँ फसल बीमा प्रधानमंत्री, तो इसका बीमा तो होता है, पैसा तो बैंक में इसका कटता है, पर इसका लाभ नहीं मिलता किसान को।
उसका मेन कारण क्या है?
मेन कारण यह है किसान को कि ना तो इसके बारे में कुछ पता है, ना कोई जागरूक करवाता है अधिकारी आकर, तो इसका पैसा तो कट जाता है, किसान का पैसा कट जाता है, तो किसान जाकर कोई भी वो नहीं करता है। तो किसी को ये पता नहीं पैसा काहे के लिए कट रहा है, क्या हमारा बीमा है, खेत खा लेते हैं, कोई भी जाकर इसका वो नहीं करता, तो पैसा कट जाता है। केसीसी क्रेडिट कार्ड सात परसेंट ब्याज, चार परसेंट छूट देती है सरकार, तो पैसा लिया जाता है बारह परसेंट, बारह परसेंट और क्या नाम है, सात परसेंट पे बारह परसेंट ब्याज लेते हैं बैंक वाले, फालतू करवाते हैं ब्याज।
अच्छा,
इसके बारे में जमा करने के बाद में कहते हैं तुम्हारी डेट निकल गई, ये हो गया, फलाना हो गया, यू है।
तो आप जो इस तरह से केसीसी कार्ड वगैरह में जो आपको ब्याज पे जो पैसा मिलता है, आप उसमें छूट चाहते हैं?
हाँ जी, छूट चाहते हैं। पहली बात छूट तो सात परसेंट तो ब्याज है ही है, उसमें फालतू ब्याज करवाते हैं। दो लाख रुपए पे जैसे ब्याज हुआ तो चौदह हज़ार रुपये बैठा दो लाख रुपए का ब्याज, वे करवाते हैं पच्चीस हज़ार रुपये जमा, डेट से पहले रिन्यूअल होने पर भी, तो वो पैसा तो फालतू खाया जाता है। सब्सिडी किसी की आती है, किसी की नहीं आती, कोई एप्लीकेशन दे पाता है बैंक में, कोई नहीं दे पाता। तो जो किसान थोड़ा क्या नाम है कम जानकार है, उसका तो क्या नाम है जो जमा करवा लिया वो करवा लिया, जो नहीं जानकार है वो क्या नाम है जो चुपचाप जो मांग लिया वो दे के अपने घर आ जाता है। यू है सरकार में
अच्छा, खाद, बिजली, पानी की ये कोई समस्या नहीं है क्या आपके लिए?
समस्या है। इसमें भी मीटर लगवा दिए हैं ट्वेल्व पे, जब मीटर लगे हैं तो फिर मीटर के हिसाब से होना चाहिए, कहीं मीटर लगे कहीं ना लगे हैं। मीटर लगाए हैं पहले, अब अट्ठारह हज़ार रुपये बिल होगा है किसानों का, बिल कहाँ से देंगे? पेमेंट अभी तक नहीं डला गन्ने की पर्ची पे। पिछली साल का जनवरी का पिछली साल का पेमेंट आया, जो पिछला भुगतान दो हज़ार उन्नीस बीस का है, दो हज़ार बीस इक्कीस अभी पूरी पिलाई ऐसी पड़ी है, उसका ना कोई पेमेंट है ना कुछ है, वो सारा ऐसी पेंडिंग में पड़ा है, एक साल
इनके लिए सबसे बड़ी समस्या ये भी है कि बैंकों से मिलने वाली जो सब्सिडी है वो किसानों तक सही समय से नहीं पहुंच पाती है।
नहीं पहुंच पाता।
जी आप बताएं।
जी हम छोटे किसान हैं और जो <clears throat> विचारों का यहाँ तहलका कम से कम सौ से ज़्यादा हैं और जो हमने कई बार कंप्लेंट भी कर चुके हैं, इसलिए हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही, ना विचारों का समाधान हो रहा। और यो के यहाँ भी गए थे हम, <clears throat> ना यो के यहाँ सुनवाई है विचारों की। और पाँच सात बीघे ज़मीन के मालिक हैं, इसमें मतलब जो सारी फसल करीब तीन चार बीघे गेहूँ रखे थे वो बिचारों ने सब नष्ट कर दिए, और जो दो तीन बीघे ईख बो रखी तो वो बंदरों ने नष्ट कर दी। तो भुखमरी के करार पे हैं किसान।
तो आप वित्त मंत्री जी से किस तरह की छूट चाहते हैं जो आपको मिलनी चाहिए?
छूट यह है जी कि खाद में मतलब जो छूट होनी चाहिए और काफ़ी सिलेंडरों में भी छूट का बहाना बनाए के और उनसे सब्सिडी ख़त्म कर दी, जबकि सब्सिडी देनी चाहिए थी गवर्नमेंट को। सब चीज़ महंगी कर रखी है और किसानों को मतलब जो कोई भी फैसिलिटी नहीं देते।
कोई भी सुनवाई नहीं हो रही हमारी जी भैया, कोई भी चीज़, बीज हो, बीज हो हमारा, हाथ हो, जाई हो, कोई भी सुनवाई नहीं हो रही, ना बिजार हो, किसी परेशानी हमारी कोई सुनवाई नहीं है।
जी, किस तरह की सुनवाई, मतलब जिस तरह से मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जि,
नहीं, केंद्र अच्छे केंद्र में बीज के
जिस तरह से ये प्रधानमंत्री बीमा योजना जो चली है, फसल बीमा योजना, वो क्या वो गांव वाले उसका लाभ नहीं लेते हैं?
हाँ बीमा है, नहीं नहीं मिल क्या लाभ नहीं है हमारे पास,
फसल नष्ट हो जाए नहीं बोल जो।
सब नाश है।
जी, आपने बीमा नहीं कराया क्या?
बीमा हो रहा है हमारा, पैसे नहीं मिल, हाँ हो रहा है बीमा, कोई लाभ नहीं मिला उससे।
जी नहीं, फस, फसल बीमा आपने कराया है? जी, किस तरह का लाभ नहीं मिला?
जैसे बीमा में कोई मिल की है सब्सिडी, कोई नहीं मिली हमें। भर
सर बीमा तो इसका क्या नाम है, बीमा तो बैंक की तरफ से पैसे तो कटते हैं, पर इसके बारे में किसी ने कोई किसान को आकर जागरूक नहीं कराया।
नहीं कर रहा, पता ही नहीं है,
इसका क्या ना, कोई अधिकारी ने इसका ये नहीं कराया, इसका तुम्हें फ़ायदा है, जैसे तुम्हारा नुकसान हुआ है जैसे फसल में, तो आप आकर इसके क्या नाम है हमें जानकारी दो।
अधिकारी बताता ही नहीं है।
अब जब किसान को यूँ ही नहीं पता हमें कहाँ जानकारी देनी है तो इसका क्या फ़ायदा, किसी को पता ही नहीं इसकी कहाँ जानकारी देनी है हमें।
इनका सबसे बड़ा मुद्दा ये भी है कि जिस तरह से फसल बीमा योजना वगैरह जो भी किसानों के हित की योजनाएं सरकार द्वारा चलाई जाती है, उनका प्रसार प्रसार प्रचार प्रसार प्रचार ना होना भी एक सबसे बड़ा अहम मुद्दा है, जिस वजह से किसानों जो है जागरूक नहीं हो पाते हैं और उन स्कीमों का फायदा नहीं उठा पाते हैं। Sunil Sharma, local vocal news, Modi Nagar, Ghaziabad.